हेलो दोस्तों, मैं हूं विकास और स्वागत है आप सभी का MAHARSHI STUDY में। दोस्तों आज के इस वीडियो में घनमूल का बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक बताने वाला हूं, ठीक है। इस तरह के देखिए यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, इस तरह के क्वेश्चन को केवल आप देखकर आंसर बता सकते हैं, ठीक है। इसके लिए कुछ रूल्स हैं, अगर वो रूल आपको मालूम है तो आप इस तरह के कोई भी क्वेश्चन हो आप बस देखकर आंसर बता सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, अगर वीडियो समझ में आता है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करके जाइएगा, ठीक है। तो देखिए इसको हल करने के लिए बहुत ही छोटा सा नियम है कि हमें कुछ Cube root मालूम होना चाहिए, ठीक है, क्यूब मालूम होना चाहिए। देखिए कैसे कि जैसे एक का क्यूब, तो एक का क्यूब क्या होता है, एक होता है। इसी प्रकार से दो का क्यूब होता है आठ, ठीक है। तीन का क्यूब होता है सत्ताईस, चार का क्यूब चौंसठ, पाँच का क्यूब एक सौ पच्चीस, छः का क्यूब दो सौ सोलह, सात का क्यूब तीन सौ तिरालीस, उसी हिसाब से आठ का क्यूब पाँच सौ बारह, ठीक है। नौ का क्यूब हो जाएगा सात सौ उनतीस और फिर दस का क्यूब एक हज़ार, फिर ग्यारह का क्यूब तेरह इकतीस, ठीक है। अब बारह का भी लिखना है तो लिख दीजिए, बारह का क्यूब हो जाएगा अट्ठाईस, सत्रह अट्ठाईस, ठीक है, सत्रह अट्ठाईस, ये चीज़, ठीक है। तो देखिए अगर ये चीज़ आपको मालूम है तो आप इस तरह का कोई भी क्वेश्चन दिया हो, ठीक है, आप उसको एकदम आसान से केवल देखकर बता सकते हैं। देखिए इसका नियम क्या है, अब नियम जान लेते हैं। यहाँ पर हमारा क्वेश्चन क्या दिया है, एक सौ तीन फिर आठ सौ तेईस, ये चीज़ हमारा दिया है। तो हम क्या करेंगे, ये जो लास्ट का तीन अंक है, ठीक है, इसको हम एक साथ लेंगे और इसमें हम सबसे लास्ट में क्या दिया है, तीन दिया है, ठीक है। तो ये हम क्या निकालें, घन, इसका घन किए हैं, ठीक है, ये इतना हमारा घन किया गया है। अब लास्ट में इसमें देखेंगे कि लास्ट में तीन किस में आ रहा है, तो देखिए शुरू से यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर हमारा लास्ट में तीन आ रहा है और ये सात का घन है ये, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे, यहाँ पर हम लिख देंगे सात, ठीक है। इस तरह से तीन इसमें आ रहा है, मतलब कि ये वाला सात उठा के हम यहाँ रख देंगे। अब इसमें क्या बचा, एक सौ तीन। तो अब हम देखेंगे कि एक सौ तीन किसके किसके बीच में आएगा, तो देखिए चौंसठ और एक सौ पच्चीस के बीच में आएगा एक सौ तीन, ठीक है। तो हम क्या करेंगे कि चौंसठ और एक सौ पच्चीस में छोटा कौन है, चौंसठ छोटा है, ठीक है। तो जब चौंसठ छोटा है तो इसका ये वाला जो चार है इसको उठाकर यहाँ पर रख देंगे और ये इसका आंसर हो जाएगा। देखिए इतना इजी है, ठीक है। अब इसी हिसाब से अब इसको करना हो तो क्या करेंगे, लास्ट में क्या है, नाइन है, इसमें ढूंढिए नाइन किस में है, यहाँ पर, ठीक है।
जब हम नौ का क्यूब किए हैं तब हमारा आंसर सात सौ उनतीस आया, तो लास्ट में इसके नौ है, तो हम क्या करेंगे, इस नौ को उठाकर यहाँ पर रखेंगे। अब यहाँ पर क्या है, आगे एक सौ सत्रह है, तो अब देखिए चौंसठ और एक सौ पच्चीस के बीच में ही आएगा एक सौ सत्रह, ठीक है। तो छोटी संख्या कौन सा है, चौंसठ है, तो इसका ये चार उठा के हम इसके आगे रखेंगे और ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब इसी हिसाब से थर्ड नंबर में देखिए जीरो एक सात हमने ले लिया। अब इसके लास्ट में क्या है, सात है। अब इसमें देखिए सात किस में आ रहा है, तो इसमें आएगा सात यहाँ पर, ठीक है। तीन का क्यूब जब करेंगे तो सत्ताईस आएगा, तो यहाँ पर हम क्या रखेंगे, इस तीन को उठाकर यहाँ पर रख दीजिए, ठीक है। अब आगे क्या बचा यहाँ पर, तीन सौ नवासी। अब देखिए तीन सौ नवासी किसके किसके बीच में आएगा, तो तीन सौ नवासी हमारा तीन सौ तिरालीस और पाँच सौ बारह के बीच में आएगा। तो पाँच सौ बारह तीन सौ तिरालीस में छोटा कौन है, ये वाला छोटा है, तो इसका ये जो सात है इसको उठा के इसके आगे रखिए और ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। ये एकदम इस तरह से आसान तरीके से आप कर सकते हैं। यहाँ पर क्या है, छः सौ पच्चीस है, लास्ट में क्या है, पाँच है, मतलब कि ये पाँच, तो अब इसके आगे यहाँ पर क्या है, ये पाँच, तो इस पाँच को उठा कर यहाँ रखिए। अब यहाँ पर क्या बचा, पंद्रह, पंद्रह किसके किसके बीच में आएगा, तो आठ और सत्ताईस के बीच में आएगा पंद्रह। तो छोटा कौन है, सत्ताईस और आठ में, आठ छोटा है, तो इसका ये दो उठाकर यहाँ पर आगे रखिए और ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब इस तरह से इसको देखिए, इसमें भी तीन अंक लीजिए, लास्ट में क्या है, पाँच है, तो ये वाला पाँच इसमें भी आ रहा है, तो मतलब कि पाँच हम यहाँ पर लिख सकते हैं। अब यहाँ पर क्या है, तीन है, ठीक है। तो तीन किसके किसके बीच में आएगा, एक और आठ के बीच में आएगा। तो अब आठ में और एक में छोटा कौन है, एक है, तो एक उठा के यहाँ रख दीजिए, ठीक है। देखिए बहुत ही आसान है, बहुत ही आसान है, इसको बस केवल ट्रिक मालूम होना चाहिए, एकदम चुटकियों में हो जाएगा। अब यहाँ पर क्या है, तीन अंक लिए, लास्ट में क्या है, पाँच है, तो पाँच हमारा इसमें आ रहा है, तो इस पाँच को उठाकर हम यहाँ पर रखेंगे। अब यहाँ आगे क्या है, बयालीस है, तो बयालीस किसके किसके बीच में आएगा, तो चौंसठ और सत्ताईस के बीच में आएगा बयालीस, छोटा अंक सत्ताईस, तो इसका तीन उठा के हम यहाँ रखेंगे और ये इस तरह से इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों देखिए बहुत ही आसान है। तो चलिए कुछ और भी क्वेश्चन लेते हैं और हल करते हैं। देखिए तो दोस्तों यहाँ पर हमने कुछ और भी क्वेश्चन ले लिए हैं, ठीक है, ताकि आपको एकदम से ये ट्रिक रट जाए, ठीक है। तो देखिए क्या है इसमें, चौबीस है, तीन सौ नवासी है, तो लास्ट का तीन अंक लेंगे, तो तीन अंक में ये लास्ट वाला अंक क्या है, नौ है, तो इसमें देखिए इसमें नौ किसमें आ रहा है, तो ये यहाँ पर नौ आया और तो इस नाइन को हम यहाँ पर लिख देंगे नाइन, ठीक है। अब यहाँ आगे क्या है, चौबीस है, तो देखिए चौबीस किसके बीच में आएगा, तो यहाँ पर सत्ताईस है, तो मतलब आठ और सत्ताईस के बीच में आएगा, तो सत्ताईस और आठ में आठ छोटा है, तो इसका ये दो हम उठाकर यहाँ रख देंगे और ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब इसमें देखिए सर, ठीक है, इसमें लास्ट में क्या है, सात है, तो देखिए सात किसमें आ रहा है, इस इसमें आ रहा है, ठीक है। तो इस तीन को उठाकर यहाँ रखिए और फिर क्या है यहाँ पर पाँच सौ इकहत्तर, ठीक है। तो पाँच सौ इकहत्तर किसके बीच में आएगा, तो देखिए यहाँ पर हमारा पाँच सौ बारह और सात सौ उनतीस के बीच में आएगा ये पाँच सौ इकहत्तर, ठीक है। तो इसमें और इसमें छोटा कौन है, पाँच सौ बारह, तो इसका आठ उठा के यहाँ पर रख दीजिए और ये इसका आंसर हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए ये है, ठीक है, एक सौ सड़सठ में लास्ट में है सात, तो सात है तो मतलब कि इसको ये तीन हम रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर रखिए तीन, अब आगे है बारह, तो बारह देखिए किसके बीच में आएगा, तो बारह आएगा हमारा आठ और सत्ताईस के बीच में। तो इसमें छोटा कौन है, दो, आठ छोटा है तो इसका हम दो उठा के यहाँ रखेंगे और ये इसका आंसर हो जाएगा। फिर यहाँ पर देखिए यह हम पाँच सौ तैंतीस, तो लास्ट में क्या है, तीन है, तो देखिए तीन हमारा किस में आ रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर तीन मिल रहा है हमें, तो इसका ये सात को उठाकर हम यहाँ पर रखेंगे। अब आगे क्या है, चार सौ छप्पन, ठीक है। तो देखिए चार सौ छप्पन हमारे किसके बीच में आएगा, यहाँ पर तीन सौ तिरालीस और पाँच सौ बारह के बीच में आएगा चार सौ छप्पन, तो इन दोनों में छोटा है ऊपर वाला, तो हम सात को उठाकर यहाँ पर रखेंगे, ये इसका आंसर हो जाएगा। अब इसी प्रकार से इसको देखिए एक सौ बारह है, ठीक है। तो जब एक सौ बारह को लास्ट में क्या है, दो है, ठीक है। तो देखिए इसमें दो किस में आ रहा है, यहाँ पर आठ वाले में, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इस आठ को उठाकर यहाँ पर रखेंगे। अब फिर एक सौ पंचानवे किसके बीच में आएगा, तो एक सौ पच्चीस और दो सौ सोलह के बीच में आएगा एक सौ पंचानवे। तो छोटा कौन है, ऊपर वाला, तो मतलब पाँच उठाकर यहाँ पर रखेंगे और ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या बानवे दो सौ इकसठ, तो इन तीन संख्या लीजिए और यहाँ पर क्या है, एक आ रहा है, ठीक है। तो एक आ रहा है मतलब कि क्या, ये वाला, तो इस एक को उठाकर आप यहाँ रखिए। आगे क्या है, ये नौ है, तो नौ किसके किसके बीच में आएगा, तो नौ हमारा आएगा आठ और सत्ताईस के बीच में, तो इसमें हम दो को रख देंगे क्योंकि दो छोटा है, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब लास्ट में यहाँ पर देखिए तीन सौ उन्नीस, तो तीन सौ उन्नीस के लास्ट में है नाइन, तो नाइन हमारा यहाँ पर नाइन में आता है, ठीक है। तो नाइन को यहाँ पर रखिए। अब क्या है उनसठ, तो उनसठ किसके बीच में आएगा, यहाँ पर देखिए सत्ताईस और चौंसठ के बीच में आएगा उनसठ, ठीक है। तो छोटा है ये सत्ताईस, मतलब कि तीन रखा जाएगा, तीन और ये, ठीक है। तो यही इसका ट्रिक है, ठीक है। तो दोस्तों आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह के एक ऐसे नए वीडियो में, तो तब तक के लिए जय हिंद।